नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा और आप देख रहे हैं cross fire. Cross fire में आज हमारे संग ऐसे मेहमान मौजूद हैं जिनकी जिम्मेदारी है कि भारतीय जनता पार्टी की पूरी रणनीति बनानी है और वॉर रूम के वो हेड हैं, यानी कि किस तरीके से कांग्रेस को इस चुनाव में हर जगह पटखनी देनी है। मैं बात कर रहा हूं भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष सीधे तौर पर मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं, उनसे आपको मिलाऊंगा, यानी मैं बात कर रहा हूं मुख्तार अब्बास नकवी की। आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
नकवी साहब, जो सबसे बड़ी बात है, क्या आपको लगता है कि स्ट्रेटेजी में आप लोग कहां आगे निकले हैं और कहां कांग्रेस पीछे है? क्योंकि जो बात हो रही है, आप लोग एक दूसरे पे व्यक्तिगत हमले भी कर रहे हैं।
स्ट्रेटेजी का यहाँ सवाल नहीं है। स्ट्रेटेजी बहुत बहुत कोई बनाए, बहुत स्ट्रेटेजी में माहिर हो, लेकिन उसके बावजूद भी ज़मीन पर कोई एक्सेप्ट करने वाला ना हो, तो निश्चित तौर से वो सारी की सारी स्ट्रेटेजी औंधे मुँह गिर जाती है। आज जो देश भर में भारतीय जनता पार्टी, श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति प्यार उमड़ा है, वो जो है वो किसी स्ट्रेटेजी की वजह से नहीं हुई है। वो निश्चित तौर से कांग्रेस पार्टी के कुशासन के खिलाफ एक क्रोध की क्रांति है और लोगों को आज एक सुशासन के लिए एक अच्छा विकल्प, एक बहुत ही स्ट्रांग विकल्प दिखाई पड़ा है। और इसलिए जो है वो आज अगर आप देखें तो कांग्रेस पार्टी दस सालों में इतने जिनका उनका शासन रहा, उस शासन में उन्होंने क्या किया इसके बारे में वो बात करने को तैयार नहीं है।
मैंने ये सवाल इसलिए किया क्योंकि जयराम रमेश को वॉर रूम से हटा दिया गया है, पहले उनकी जिम्मेदारी थी कांग्रेस में, तो आप कहीं भारी पड़ रहे हैं?
नहीं, देखिए, पहली बात तो ये कि कांग्रेस पार्टी को जयराम रमेश जी को हटाने से क्या फ़ायदा है? क्या अरे भाई, कोई अगर जिम्मेदार है तो मनमोहन सिंह जी हैं, सोनिया गांधी जी हैं, राहुल गांधी जी हैं, जो सुपर प्राइम मिनिस्टर की भूमिका निभा रहे थे। पोस्ट तो मनमोहन जी के पास थी और पावर जो है सोनिया जी और राहुल जी के पास थी। तो जब वो हटेंगे तब जाकर के काम चलेगा।
लेकिन समाजवादी पार्टी और साथ में सीधे तौर पर मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी कहती है कि विपक्ष में बेहतर काम तो आपने नहीं किया, आपने इस सरकार को चलवाया, वरना ये सरकार नहीं चलती।
विपक्ष जो है वो सरकार को की कमियों के बारे में उसको इंगित करता है, उसके बारे में जो विरोध सड़क से लेकर संसद तक है वो करता है। महंगाई बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी, घोटाले हुए, जनधन की लूट हुई, तो एक जिम्मेदार विपक्ष के नाते हमने जो हमारी लोकतांत्रिक जिम्मेदारी थी, जो हमारी संवैधानिक जिम्मेदारी थी, उसको पूरी तरह से निभाया। अब सरकार अगर बेशर्म हो और सरकार को ये लगे कि हम तो अहंकार में चूर हैं, हमें तो जनता ने।